नमस्कार, स्वागत है Rajya Sabha TV में आपके साथ मैं हूँ अभिलाषा पाठक। आइए शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। कर्नाटक विधानसभा में विश्वास प्रस्ताव पर सोमवार को भी चर्चा रहेगी जारी। राज्यपाल वजुभाई वाला की ओर से दी गई डेडलाइन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुँचे मुख्यमंत्री कुमारस्वामी। कर्नाटक कांग्रेस ने भी सुप्रीम कोर्ट के 17 जुलाई के आदेश पर स्पष्टीकरण की मांग को लेकर दायर की याचिका। किसानों की समस्याएँ दूर करने और उनकी आमदनी दोगुना करने के प्रयासों में जुटी है सरकार। बीजेपी सांसद विजयपाल सिंह तोमर की ओर से किसानों की समस्याओं को लेकर पेश निजी संकल्प पर बोले कृषि और किसान कल्याण राज्य मंत्री परसोत्तम रूपाला। चर्चा के दौरान कई सदस्यों ने किया संकल्प का समर्थन। मानवाधिकारों की रक्षा से जुड़ा मानवाधिकार संरक्षण संशोधन विधेयक लोकसभा से पारित। गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने कहा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और राज्य मानवाधिकार आयोगों को और अधिक सक्षम बनाना मकसद। सूचना का अधिकार संशोधन बिल समेत तीन बिल लोकसभा में पेश। केंद्र और असम सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से फाइनल एनआरसी के लिए समय सीमा 31 जुलाई से बढ़ाने का किया अनुरोध। केंद्र ने कहा, भारत को नहीं बना सकते दुनिया के शरणार्थियों की राजधानी। एनआरसी में शामिल नागरिकों के नमूने के सत्यापन की भी की गुजारिश। और असम और बिहार में बाढ़ की स्थिति में थोड़ा सुधार। बिहार में बाढ़ग्रस्त इलाकों में पानी घटने के बाद महामारी फैलने का खतरा। असम में 28 जिलों के तिरपन लाख लोग अब भी बाढ़ की चपेट में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम के सांसदों को बाढ़ के मद्देनजर केंद्र की ओर से सभी तरह की मदद का दिया भरोसा। खबरों में सबसे पहले बात होगी कर्नाटक की। कर्नाटक में मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी के नेतृत्व वाली गठबंधन सरकार का भविष्य तय करने वाले विश्वास प्रस्ताव पर अभी भी कोई फैसला नहीं हो सका है। विधानसभा में चर्चा सोमवार को भी जारी रहेगी। मुख्यमंत्री कुमारस्वामी ने कर्नाटक विधानसभा में कहा कि मैं फ्लोर टेस्ट का निर्णय स्पीकर पर छोड़ता हूँ। इससे पहले राज्यपाल ने शाम छह बजे तक बहुमत साबित करने को कहा था, लेकिन दूसरी डेडलाइन भी खत्म हो गई। वहीं कल विश्वासमत परीक्षण किए बिना विधानसभा की कार्यवाही स्थगित कर दी गई। इसके विरोध में बीजेपी विधायकों ने विश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग कराने की मांग को लेकर विधानसभा में धरना दिया।
तो कर्नाटक में जारी सियासी संकट के बीच कांग्रेस और जेडीएस सुप्रीम कोर्ट पहुँच गए हैं और उन्होंने याचिका दायर कर कहा कि कोर्ट के 17 जुलाई के आदेश की वजह से पार्टी का अपने विधायकों को व्हिप जारी करने का अधिकार खतरे में आ गया है। ये याचिका कर्नाटक कांग्रेस के अध्यक्ष दिनेश गुंडू राव ने दायर की है। याचिका में दावा किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश से अपने विधायकों को व्हिप जारी करने का राजनीतिक दल का अधिकार कमजोर हुआ है। न्यायालय को इस आदेश पर स्पष्टीकरण जारी करना चाहिए। कांग्रेस का कहना था कि इस मामले में वो पार्टी ही नहीं है, फिर उसके अधिकार को सुप्रीम कोर्ट कैसे रोक सकता है। उधर कर्नाटक के मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी ने भी सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। उन्होंने राज्यपाल के उस पत्र के खिलाफ चुनौती दी है जिसमें विश्वास मत पूरा कराने के लिए डेडलाइन तय की गई है। कर्नाटक के राज्यपाल ने सीएम कुमारस्वामी को बहुमत साबित करने की आज दूसरी डेडलाइन मिली थी और राज्यपाल ने सदन में शाम छह बजे तक विश्वास मत पूरा करने को कहा। इससे पहले गवर्नर ने दोपहर डेढ़ बजे तक की डेडलाइन दी थी। तो अब कांग्रेस और जेडीएस दोनों ने ही कोर्ट का रुख कर लिया है। कांग्रेस का कहना है कि व्हिप जारी करने के अधिकार से उसे वंचित नहीं किया जा सकता है और वो इस मामले में पार्टी नहीं है, तो इस, इसका सुप्रीम कोर्ट को ध्यान रखना चाहिए था और स्पष्टीकरण उन्हें जारी करनी चाहिए। दूसरी तरफ जो डेडलाइन दी जा रही है बहुमत साबित करने के लिए, उसे लेकर मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी सुप्रीम कोर्ट पहुँचे हैं। बहरहाल अभी तक शक्ति परीक्षण पर कोई फैसला नहीं हो पाया है।
बाद में मंडे चर्चा रिस्टार्ट होगा और चर्चा के बाद सरकार का रिप्लाई होगा। उसके बाद voice vote and if need be division करके वोटिंग होगा।
सरकार ने बताया है कि किसानों के लिए पीएम किसान सम्मान निधि की सालाना राशि छह हजार रुपए से बढ़ाए जाने का अभी कोई विचार नहीं है। राज्यसभा में प्रश्नकाल के दौरान केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने बताया कि खेत मजदूरों या पट्टे की खेती के लिए योजना अभी लागू नहीं है, लेकिन सरकार ने किसानों को बिचौलियों से बचाने के लिए कई कदम उठाए हैं। इसके अलावा रेल मंत्रालय और खाद्य और सार्वजनिक मामलों के मंत्रालय से जुड़े सवालों के जवाब भी प्रश्नकाल के दौरान दिए गए।
दो तरह के स्टेट हैं, एक डीसीपी स्टेट है। डीसीपी स्टेट है जो राज्य सरकार खरीदती है और जितना खरीदती है उतना हम पैसा उनको देते हैं, बाकी हम उनको क्या कहते हैं कि अनाज देने का काम करते हैं। लेकिन कौन डीसीपी स्टेट है वो हम तय नहीं करते हैं। एफसीआई उन्हीं जगहों पर खरीद करेगी जो नॉन डीसीपी स्टेट हैं। लेकिन यदि कोई स्टेट कहेगा कि हम डीसीपी स्टेट हैं, हम ही खरीदेंगे, तो हम उनके ऊपर में छोड़ने का क्या कहते हैं काम करते हैं। जहाँ तक सब्सिडी का मामला है, अलग अलग राज्यों में अलग अलग क्या कहते हैं सब्सिडी है।
जो रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको संभालने की जिम्मेदारी आरपीएफ के ऊपर रखी गई है और स्टेट की जो जीआरपी है उसकी जिम्मेदारी रखी है कि जो पैसेंजर्स है उनकी सिक्योरिटी, उनके ऊपर कोई केस हो तो वो स्टेट की जीआरपी उसका ध्यान संज्ञान रखती है।
जो हमारा मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे हम खरीद करते हैं उसमें उनको मदद मिले किसानों को, इसके लिए सरकार के द्वारा जो राशि दी जाती है वो किसानों के अकाउंट में दी जाती है। अभी किसी बिचौलियों के अकाउंट में राशि जाती नहीं है, ये प्रयास हम कर रहे हैं। और इसको एक इनाम प्लेटफॉर्म भी रखा सरकार ने क्रिएट किया है, जिसके जरिए भी किसान डायरेक्ट अपना माल खरीद फरोख्त कर सकता है और इसमें बिचौलियों की समाप्ति के लिए कर दिया गया।
सभापति एम वेंकैया नायडू ने स्थायी समिति के गठन के लिए राजनीतिक दलों से जल्द से जल्द नाम देने की अपील की है।
The Secretariat, Parliament Affairs Minister, we have written letter to political parties asking them to give names for the standing committees. I'm sorry to say, in spite of the reminder now, some of the parties are yet to give. I don't want to name the parties, that's not my purpose also. So I appeal, I appeal to all political parties, please give your names at the earliest so that we can set up standing committees at the earliest.
दोपहर बाद राज्यसभा में गैर सरकारी सदस्यों के कामकाज के तहत बीजेपी सांसद विजयपाल सिंह तोमर ने किसानों की समस्याओं को लेकर निजी संकल्प पेश किया। किसानों के मसले पर चर्चा का जवाब देते हुए कृषि और किसान कल्याण राज्य मंत्री परसोत्तम रूपाला ने कहा कि सरकार किसानों की समस्याओं को दूर करने और उनकी आमदनी दोगुना करने के लिए प्रतिबद्ध है और इस दिशा में लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने अन्य सदस्यों की ओर से उठाए गए कई मुद्दों के जवाब भी दिए।
हमारी सरकार किसानों को कम लागत कैसे लगे, इसकी लागत कम हो और फिर इसकी प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़े, फिर इसकी जो प्रोडक्टिविटी हो उसके सही दाम कैसे मिले, कम लागत, फिर उसकी प्रोडक्टिविटी के बारे में बहुत कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है। सब आप बोल जानते भी हैं कि हम सरप्लस और हम ही हमारे ही देश के किसान उनका ही अगले साल का रिकॉर्ड तोड़कर इस साल उत्पादन कर रहे हैं इस प्रकार का। और मानसून में इतना बदलाव, क्लाइमेट चेंज की जो भारी असर आ रही है, इसके बावजूद भी हमारे देश का अनाज का, फल का, सब्जी का सभी उत्पादन उसकी रिकॉर्ड ऊंचाई पर चल रहा है।
और इससे पहले विजयपाल सिंह तोमर ने संकल्प पेश करते हुए किसानों की समस्याओं पर बात की और किसानों के लिए संवैधानिक दर्जा वाले राष्ट्रीय किसान आयोग की स्थापना का आग्रह किया।
पचपन फीसद जमीन में सिंचाई के साधन नहीं है। बारिश हुई, किसी से कर्ज लिया, बीज डाल दिया, रोपाई कर दी धान की, फिर पता लगा कि साहब बारिश नहीं हुई तो वो भी चला गया, तो आत्महत्या करा या छोड़ के भाग गया। किसी ने कहा है कभी खुद पे कभी हालात पर रोना आया, बात निकली तो हर बात पे रोना है। किसान की हालत इस तरह की हुई साहब कि उनको सड़कें चाहिए, बिजली 24 घंटे चाहिए, भंडारण चाहिए, प्रोसेसिंग चाहिए, मार्केटिंग चाहिए। किसान आयोग जिसको संवैधानिक दर्जा मिले, किसान आयोग तो बने हैं पहले भी, और एक स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट आई, वो भी लंबे समय तक बस्ते में पड़ी रही थी, जिसको पिछले साल लागू किया है। ऐसा किसान आयोग बने जिसके पीछे कॉन्स्टिट्यूशनल ताकत हो, ताकि किसानों की समस्याओं से निपटा जा सके।
निजी संकल्प का समर्थन करते हुए कई दलों के सदस्यों ने चर्चा में भाग लिया और सरकार से किसानों के हितों से जुड़े कामों में तेजी लाने का आग्रह किया। इस दौरान किसानों को सिंचाई के लिए पानी, उचित समय पर खाद उपलब्ध कराने के साथ-साथ भूमि अधिग्रहण के दौरान उचित मुआवजा दिलाए जाने का मसला भी उठाया गया।
धनवानों ने गरीब किसानों को जमीन छीन रहा है और इसके चलते क्लैशेस हो रहा है, हंगामा हो रहा है। हालाँकि हमारा संविधान की धारा 21 में protection of life and personal liberty निश्चित किया गया। किसानों का जितने सारे समस्या है, जैसे कि तोमर जी ने उठाया, उसको मैं तो समर्थन करता हूँ, उसको तो सोचना ही चाहिए। लेकिन ये जो बीच बीच में ऐसा घटना घटते हैं, इसके बारे में भी सोचना चाहिए।
प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि आपने 6000 देने का वादा किया, लेकिन पहला किस्त मिला तीन करोड़ छत्तीस लाख दो हजार रुपए का पहला किस्त मिला, लेकिन आपने दूसरे किस्त में उसको कम करके दो करोड़ छियानवे लाख कर दिए और दो लाख सत्तर हजार किसान जो बैंक ब्यौरा और जमीन ब्यौरा में विसंगति के कारण न तो उनको पहला किस्त मिल पाया, न ही उनको दूसरा किस्त मिल पाया।
लैंड एक्विजिशन को लेकर के भी हम लोगों को तय करना होगा सर, अन्यथा क्या होता है ना, एक जगह घटना हुई, राज्य के नाम लेने का कोई मतलब नहीं है, ये कल को मेरा राज्य हो सकता है, किसी और का राज्य। लेकिन अगर संसद ने सख्त स्वर में एक संदेश दिया, किसान, किसानी, दलित, आदिवासी, उनके सरोकारों पर किसी क्रोनी पूंजीवाद का पंजा नहीं पड़ेगा, तब बात आएगी, तब किसान आयोग की महत्ता होगी।
सीमा पर जवान मर रहा है, खेत में किसान मर रहा है और हजारों की संख्या में किसानों ने आत्महत्या की है। उनकी पीड़ा, उनकी तकलीफ को सुनने वाला कोई नहीं। उनके फसल का दाम देने की एक स्पष्ट नीति आप बनाइए, समर्थन मूल्य देने की एक स्पष्ट नीति बनाइए जिसके कारण किसानों को समय पर उनका समर्थन मूल्य मिल सके।
वहीं लोकसभा ने आज मानवाधिकार संरक्षण संशोधन विधेयक 2019 को मंजूरी दे दी। इसका मकसद राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और राज्य मानवाधिकार आयोगों को और अधिक सक्षम बनाना है। विधेयक पर चर्चा का जवाब देते हुए केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने कहा कि वर्तमान सरकार ये सुनिश्चित करती है कि किसी के साथ भी मानवाधिकार का उल्लंघन ना हो। इस संशोधन विधेयक के माध्यम से आयोग के अध्यक्ष के रूप में ऐसे व्यक्ति को भी नियुक्त करने का प्रावधान किया गया है जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश रहा है। साथ ही सुझाव आयोग और राज्य आयोगों के अध्यक्षों और सदस्यों की पदावधि को पाँच वर्ष से कम करके तीन वर्ष किया जाए और ये पुनर्नियुक्ति के पात्र होंगे। इससे पहले चर्चा में हिस्सा लेते हुए कई दलों के सांसदों ने अपने विचार और सुझाव रखे।
आयोग चाहे वह राष्ट्रीय आयोग हो या वह राज्य का मानव अधिकार आयोग हो, उसका कोई भी पद रिक्त नहीं हो, इसलिए सरलता के लिए, सुविधा के लिए और पद रिक्त नहीं रहे इसके लिए पद पे नियुक्ति हो जाए अध्यक्ष का, इसके लिए इस प्रावधान को यहाँ प्रस्तुत किया गया है, लाया गया है। अध्यक्ष महोदय, इसी प्रकार का एच एस एच आर सी में भी है कि ठीक उसी प्रकार राज्य के मानव अधिकार आयोग में उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के अलावा उच्च न्यायालय के न्यायाधीश भी इस अध्यक्ष पद के लिए पात्र हो सकते हैं।
The fact is that the post of DG investigations of the National Human Rights Commission was kept vacant for a period of three years since 2014 until the Supreme Court hauled up the government for its failure to make an appointment. The bill should have provided for time-bound appointments, but it does not do so.
जो भी हमारे ये आयोग हमारे बन रहे हैं, इन बातों पर ध्यान दिया जाए। ऐसे कोई गाइडलाइन भी साथ साथ तैयार होना चाहिए, ऐसे रूल्स भी कुछ प्रकार से बनना चाहिए कि वो एडमिनिस्ट्रेशन को मदद करें।
This actually will open up a wide bracket of choices for the government, which in turn will have a potential of resulting in an unhealthy competition among the members of the serving judiciary and more politicization of the same.
Please bring this bill again. Let's have a more detailed discussion on it and increase the ambit of it so that it's strengthened, so no citizens of India ever goes without his issues unaddressed.
इधर एनआरसी मामले पर केंद्र और असम सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में से लिस्ट को अंतिम रूप देने के लिए तय की गई सीमा के लिए और वक्त मांगा है और सीधे तौर पर सरकार ने कहा है कि एक भी अवैध रूप से रह रहे लोगों को भारत में रहने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। सरकार इसके लिए प्रतिबद्ध है। आपको बता दें कि अंतिम रूप देने के लिए तय की गई इकतीस जुलाई की समय सीमा को बढ़ाने का निवेदन सरकार ने किया है। आज सुप्रीम कोर्ट से आग्रह किया कि एनआरसी की समय सीमा के लिए कोई नई तारीख दें। केंद्र सरकार ने साफ कहा है कि अवैध घुसपैठियों को हर हाल में अपने देश वापस जाना ही होगा। केंद्र ने कहा कि हम भारत को विश्व की रेफ्यूजी कैपिटल नहीं बना सकते। इससे पहले पूर्व में सुप्रीम कोर्ट ने इकतीस जुलाई तक वेरिफिकेशन के काम को पूरा करने के लिए कहा था। केंद्र सरकार ने कहा कि अभी लोगों की पहचान संबंधी दस्तावेजों का वेरिफिकेशन कराना बाकी है। अब इस मामले की अगली सुनवाई तेईस जुलाई को होगी। और अब बात बाढ़ से जुड़ी हुई कर लेते हैं। बिहार में प्रमुख नदियों में जलस्तर के घटने से कई क्षेत्रों में बाढ़ की स्थिति में धीरे धीरे सुधार हो रहा है। राज्य में बचाव और राहत कार्य तेज कर दिए गए हैं। वहीं असम में भी बताया जा रहा है कि बाढ़ की स्थिति में मामूली सुधार हुआ है। हालाँकि 28 जिलों के तिरपन लाख लोग अब भी बाढ़ के पानी से घिरे हुए हैं। पिछले 24 घंटे में 9 लोगों के मारे जाने से मृतकों की संख्या बढ़कर 36 हो गई है। तो बिहार और असम दोनों ही जगहों पर जलस्तर में कमी आने की वजह से थोड़ा सुधार देखने को मिला है। वहीं असम के बीजेपी सांसदों ने प्रदेश में बाढ़ के मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से आज मुलाकात की। केंद्रीय मंत्री और डिब्रूगढ़ के सांसद रामेश्वर तेली की अगुवाई में बीजेपी सांसदों के ये प्रतिनिधिमंडल प्रधानमंत्री से मिले और प्रधानमंत्री ने असम में बाढ़ के मद्देनजर केंद्र की ओर से सभी तरह की मदद का आश्वासन दिया है। असम में जापानी बुखार के मामले कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं। गुरुवार को हुई तीन और लोगों की मौत से मरने वालों की संख्या सत्तानवे तक पहुँच गई है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने यहां बुलेटिन में बताया कि जापानी बुखार से 20 नए लोग पीड़ित हुए हैं। इससे इस बीमारी से पीड़ित लोगों की संख्या बढ़कर 426 हो गई है। बुलेटिन में यह भी बताया गया है कि गुरुवार को दरांग, लखीमपुर और तिनसुकिया जिले में एक एक मौत हुई है। जापानी बुखार वेक्टर जनित बीमारी है जो दिमाग को प्रभावित करती है। आपको बता दें कि जिन तीन लोगों की मौत हुई है उनका अस्पताल में इलाज चल रहा था।
नवनिर्वाचित लोकसभा सांसदों के लिए ओरिएंटेशन कार्यक्रम में आज लोकसभा सचिवालय की ओर से दी जाने वाली सुविधाओं के बारे में पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पेश की गई। इसमें सचिवालय के अधिकारियों ने नए लोकसभा सांसदों के लिए ई संसद पोर्टल, वेतन, पेंशन, भत्तों, चिकित्सा आवश्यकताओं, आवास, खानपान, ग्रंथालय जैसी सेवाओं से जुड़ी विभिन्न प्रकार की सेवाओं के बारे में जानकारी दी और संसद सदस्यों की शंकाओं का भी समाधान किया गया।
विषयों से संबंधित डिबेट हुई है, वाद विवाद हुआ है, संवाद हुआ है, वह सब आपको उपलब्ध हो जाएगा। तात्कालिक रूप से किसी विधेयक के ऊपर बोलना है या बजट या और किसी चीज के ऊपर आपको डिबेट में भाग लेना है तो संदर्भ सेवा भी यहाँ उपलब्ध है। उस संदर्भ सेवा का कैसे उपयोग किया जा सकता है और कितना उपयोग किया जा सकता है, इसकी जानकारी भी आपको उपलब्ध कराई जाएगी।
बीजेपी ने संगठन चुनावों के लिए चुनाव अधिकारियों की नियुक्ति कर दी है। पूर्व कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह को राष्ट्रीय चुनाव अधिकारी बनाया गया है, जबकि विनोद सोनकर, हंसराज अहीर और सिटी रवि अन्य चुनाव अधिकारी होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लाल किले के प्राचीर से 15 अगस्त को एक बार फिर से भाषण देंगे। उन्होंने अपने इस भाषण के लिए देशवासियों से राय मांगी है। प्रधानमंत्री ने ट्वीट करते हुए कहा कि आपके विचार लाल किले से देश के 130 करोड़ भारतीय सुनेंगे। उन्होंने ये विचार नमो ऐप के जरिए मांगे हैं। इसमें लोगों द्वारा प्रधानमंत्री ने प्रधान अपने विचारों को साझा करने को कहा है। 14 जुलाई को दिल्ली से कारगिल के लिए रवाना हुई कारगिल विजय ज्योति आज हिमाचल प्रदेश के मंडी शहर पहुँच गई है और मंडी शहर के ऐतिहासिक सेरी मंच पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने विजय ज्योति का स्वागत किया। उनके साथ अन्य मंत्री, विधायक और प्रशासनिक अधिकारी भी मौजूद थे। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने कारगिल विजय ज्योति को सेना के जवानों के हवाले किया। सीएम जयराम ठाकुर ने कहा कि कारगिल युद्ध सेना के अदम्य साहस की याद दिलाता है। कारगिल युद्ध के दौरान हिमाचल प्रदेश के बावन रणबांकुरों ने अपने प्राणों की आहुति दी थी, जिसमें मंडी जिले के 12 जवान शामिल थे। कैप्टन विक्रम बत्रा और हवलदार संजय कुमार को मरणोपरांत सेना के सर्वोच्च सम्मान परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था।
सौभाग्यशाली हैं कि हमको उस यात्रा के इस बीच में उसका हिस्सा बनने का अवसर मिला।
और मैं यही कहना चाहता हूँ कि कारगिल में शहीद जो जवान हुए उनको स्मरण करने का आज अवसर है, उनको श्रद्धांजलि देने का आज अवसर है। उनकी वीरता को हमेशा याद किया जाएगा और उस दृष्टि से जहाँ हिमाचल प्रदेश छोटे प्रदेश होने के बावजूद भी यहाँ का बहुत बड़ा योगदान उसमें रहा है।
इधर पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने आज दिल्ली में Council on Energy, Environment and Water के कार्यक्रम एनर्जी होराइजन 2019 को संबोधित किया। इस मौके पर उन्होंने इलेक्ट्रिक वाहनों को प्राथमिकता देने पर जोर दिया। उनका कहना था कि भारत में परिवहन साधनों के विस्तार की जरूरत है, लेकिन ईंधन की समस्या और प्रदूषण पर नियंत्रण के लिए इलेक्ट्रिक वाहन एक बेहतर विकल्प साबित हो सकते हैं। दो दिवसीय एनर्जी होराइजन कार्यक्रम में कई विशेषज्ञों ने अपने विचार साझा किए।
I wish to emphasize that India would need all kinds of transportation solutions, cleaner diesel, petrol, CNG, LNG, biofuels and electric vehicles. Development of electric vehicles infrastructure and popularizing through policy support would happen. At the same time, a roadmap has to be provided in terms of role of all other transportation solutions.
Lok Sabha चुनाव 2019 के दौरान बंगाल में हुई हिंसा को लेकर नेशनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और प्रभात प्रकाशन की ओर से आज नई दिल्ली के नेहरू मेमोरियल म्यूजियम में ब्लीडिंग बंगाल पुस्तक का विमोचन किया गया। इस मौके पर कई वरिष्ठ पत्रकार मौजूद थे। समारोह में कई वरिष्ठ पत्रकारों ने अपने अपने विचार साझा किए। ब्लीडिंग बंगाल पुस्तक में पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस और बीजेपी के बीच हुई राजनीतिक हिंसा की घटना के बारे में और बंगाल के राजनीतिक इतिहास के बारे में विस्तार से लिखा गया है।
The book which was launched today, Bleeding Bengal, is basically a documentation of political killings in Bengal. It is not about the killing of workers of any particular party, but it's a bipartisan report that this is the situation in Bengal. And uh, I think the NUJ has done a terrific job with it.
भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। उनके अलावा दक्षिण अफ्रीका के लेजेंड क्रिकेटर एलन डोनाल्ड और ऑस्ट्रेलिया के पूर्व महिला पेसर ऑस्ट्रेलिया की पूर्व महिला पेसर कैथरीन फिट्जपैट्रिक को भी आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। लंदन में कल हुए एक समारोह में इन तीनों दिग्गजों को ये सम्मान दिया गया। सचिन हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले छठे भारतीय क्रिकेटर हैं। उनसे पहले आईसीसी ने क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में पूर्व cricketer Bishan Singh Bedi, world cup विजेता कप्तान कपिल देव, दिग्गज सुनील गावस्कर, राहुल द्रविड़ और अनिल कुंबले को शामिल किया था।
इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार।